हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आप सभी का स्वागत था है आपके अपने इस वीट्यूब चैनल रॉली स्पोस्ट गुरु जी में फ्रेंड्स अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको सब्सक्राइब बचन मिल जाएगा आप चैनल सब्सक्राइब करके हमारे इस चानल कैसा बन सकते हैं इस वीट्यूब में हम जिस मैची बात करने वाले हैं वो मैच SSC T20 World Cup का चौथा मैच जो कि UAE और उमान के बीच में रात को 9 बजे अबुधावी के वैनूपर खेला जाएगा वहीग आपने भी तक हमारे टेलीगनरी चैनल जोईन ने किया है जहाँ पस हमाओ काफी कुछ अपडेट कराते रहते हैं चैहे प्लेइंग लेuben को लेकर हो प्लेए श्यृट प्लेस्ट को लेकर हो यह टास अपडेट को लेकर हो अगर आप जोईन होना चाहते हैं वहीं फ्रेंड्स अगर आप ड्रीम लोन कर छोड़ कर इस ऐसे fantasy site को ट्राइ करना चाते हैं जहाँ पस जो competition हो काफी कम हो लेकिन जो point system हो interface हो सेम ड्रीम लोन की तरह ही हो तो आप यहाँ से my favorite को ट्राइ कर सकते हैं जो काफी से fantasy site है और लगतर popular हो रहा है अगर आप इसको download करते हैं तो हमने इसका link नीचे provide आपको करा दिया है साथ ही आप हमार रेफर को दिस्तुमाल का न बेलकुल मत भूलेगा जिससे आपको 50 रुपीस सायना बोनस मिल जाएगा अगर आप यहाँ से इन दोनों ही team का पिछला international match देखोगे तो ओमान ने अपना जो पिछला match नेपाल के खिलाफ खेला था जहाँ पस ओमान ने नेपाल को 6 विक्टोस राथ दिया था जिसमें एस कुमार के 42 से बी खान के 2 विकेट थे और एक खालीम के 5 विकेट थे वही फ्रेंट्स अगर आप यहाँ से UAE का पिछला match देखोगे तो UAE ने अपना जो पिछला match है नेदर लेंग के खेला था जहाँ पस UAE ने नेदर लेंग को 7 विक्टोस राथ दिया था जिसमें एक अहमाद के 75 विकेट सब्बीर के 58 विकेट थे यहाँ से एस अहमाद के 2 विकेट थे यह कुछ प्लेयर से फ्रेंट्स दोनों ही टीमों के दरब से जिन्होंने अपने पिछले इंटरनेशनल टिर्टी मैच में अच्छा करके आए हैं आप इन प्लेयर के नाम को नोटीस सके रखिएगा क्योंकि यही कुछ प्लेयर है इन दोनों ही टीमों के दरब से जो लगतर अच्छा कर रहे हैं यहां से आते हैट्टी एन काउंटर पर इन दोनों टीमों अपने पिछले हैट्टीट है तो जर सोला में खेला था जहां पस यूएई ने ओमान को इक खत्तरन से हरा देफेंट से अगर कंपेर करें दोनों ही टीम को तो यहां पस यूएई की टीम में काफी तर हैने वाले हैं तो आप इन ही के साथ जाएएगा हो सके तो ग्रैंड लिग में आप यहां से एक नाम फ्रेंट जे मक्सूद इनको ट्राइ कर सकते हैं जो काफी प्लेयर आप इनका रिकॉर्ड लगतार देख सकते हैं जब यह दोनों टीम आपस में भीडी है काफी अच्छा इनका प्रफॉर्मेंस रहा है तो ग्रैंड लिग में आप इनको भी एस अ क्याप्लेंट ट्राइ कर सकते हैं बागे आप यहां से एक वार हैट्वर मुकाबला देखोगे जिसको 2015 में युएई ने साथ जीता था जीसे फिर से आप यहां से उमान के दरब से जे मक्सूद को देख सकते हैं जिरूने 44 और 1 विकेट निकाले थे लेयास से 22 रन थे मुस्तफा के 41 विकेट और एर रजजा के एक विकेट थे आप यहां से आते हैं हम अपने चैनल की इंपोटेंस डाइन सक्षनर पर जोगे एक फ़ाइब और प्लेयर हैं जैज मक्सूद मैस त्मच प्लेयर रहे दुनों ही टिम उके तरब से जो लगतर अच्छा करके आएं हैं और आज के इस वाले है जहूर खान है और यह रसा है कोशिस कीजिएगा कि इन 10 में से करीम 9 प्लेयर आज की इस मैच में आपकी स्मॉल लिके टिम में जुरून हो वहीं रब ग्रैंड लिग खेलते हैं तो आप इन में से किसी 4-5 प्लेयर को इग्नौर करके ग्रैंड लिग में जा सकते हैं आप नावीद को पिक किये हैं या सहिमान अनवर को अभी तक ड्रॉप नहीं किये हैं तिनकों ड्रॉप कर दिजिए बिल्कुल यह इसमार मैच में आपको खेलते हैं जर नहीं आएंगे महें अगर आप यहां से उमान का पॉसिबल एलोन देखोगे तो आपको उमान के तरब से जितिंदर सिंग और खवार अली उपन कर दिखाई देने वाले हैं बाकी लियास हैं मक्षूद हैं सुरज कुमार हैं अमिर खालीम हैं नादीम हैं भत हैं नवाज हैं बिलाल खान है और यहां से मेरन खान हैं मेरे इसाब से यही पॉसिबल एलोन रहने वाले हैं उमान के टिम के तरब से बाकी अगर कोई भी चेंजेस होता है तो हम आपको अपने टेल ग्रापर सियर कर देंगे वहें अगर आप युवई का पॉसिबल एलोन देखोगे तो युवई के अगर टॉप और फेल हो जाता है तो आपके लिए इसमान अच्छे पी करहने वाले हैं इसलेकर आप ग्राणली खेलते हैं तो आप इन दोनों प्लेर के इग्णॉर करके मत चलिएगा अगर आप इसमान ली खेलते हैं तो आप इन चार में इसकी सिदों को अपना क्याप्ट से आपको उशमान, सूरी, जहुर खान मिल जाएंगे वो यह मान के दरह से खालीम, जीतेंदर सिंग और मक्सूद आपको मिल जाएंगे जैसक मैंने आपको इनके रिकॉर्ड बता ही चुका हूँ चेलोई फ्रेंस देख लेते हैं क्या होस्ति में डिरमम के टीम और जो टीम होँआ डिरंमम में रहेगा वही टीम होँआई फैलो पर रहनेवाला है इसलेगर अप माई पर खेलते हैं ता आप इसी टीम को साथ वहाँए पस भी जा सकते हैं अगर आप भी जो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुली मत भूलिएगा सबसे पर अगर अगर आप यहां से विकेटी पर सेक्सन देखोगे तो मैंने यह सब्सक्राइब को पिक किया हुआ जो की युवई के दरब से आपको चाया नमबर पर खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं बाकी बैटिंग से मैं तीन बैट्समें को पिक किया हुआ है जिसमें असकाफ एहमाद जो ओपन करने वाले युवई के दरब से साथ ही अगर आप टीम चाहेगी तो इनको इनसे एक से दुबर बॉलिंग भी करा सकती है यहां से एह इल्यास को मैंने पिक किया हुआ है जो कि आपको ओमान के दरब से ओपन करते के देने वाले हैं मैंने यहां से सी सूरी को पिक किया हुआ है जो को ओपनिंग करेंगे UAE के टीम के तरब से काफ़ी अच्छे बैट्समेन और हाग रिंग आपको करके देने वाले हैं अगर आप यहां से ओपसन देखोगे जैसा कि मैंने आपको बताया एस अनुवर बैन हो चुकी है इस वाल मैंच को नहीं खेलने वाले हैं वही नीचे से अगर आप ओपसन देखोगे तो आप बस सांदार ओपसन एं उश्माहन का ग्रैंड लीक लाप इनके सांथ जा सकते हैं जो कि आपको लपक छैन नामबर पर खेलते हैं काई देने वाले हैं बोथा और उसमाहन का जो पोजीशन फ्रेंग बैटिंग पोजीशन उपा नीचे होते रहता है वहीं जितन्दा सिंग आपको फिक्स ओपन करते हैं काई देने वाले ओमान के टिम के दरब से आप इनके सांथ भी जा सकते हैं आर रोंडर से मैंने चार आर रोंडर को पिक्क किया हुआ है मैंने यहां से लिया है रोहन मुस्तफवा को जो की वन डाउन आएंगे सांथे अपने कोटे का पूरे पूरे चार पर आप बॉलिंग करकर देंगे जी जी मक्सूत की बात करें तो यहां पो चार नंबर पर खेलते हैं देने वाले हैं सांथ ही अपने कोटे का दो से तिन नंबर आप बॉलिंग करकर देंगे यहां से कार अली को मैंने पिक किया हुआ है और यहां से मैंने पिक किया हुआ है और यहां से मैंने पिक किया हुआ है एक खालेम को जो दोनों ही आपो बैट और बॉल के साथ अच्छा करके देने वाले हैं इस वाले मैच में bowling section से मैंने 3 ballers को pick किया हुआ है मैंने यहाँ से pick किया है विलाल खान को एहमद रज़ा को जैसे मैंने आपको इनका record बताए लगतर विक्ते निकालते हैं और मैंने यहाँ से pick किया हुआ है जहूर खान को अगर आप यहां से option देखोगे तो आप बस यहां स्प्रेंट से दोनों option सेफ नहीं है जिसमें एम नावी जो एंटी करप्टेड के कारण बैंद हो चुके हैं वही अगर आप यहां से ace एहमाद को pick करना चाते हैं तो आप EUA के दरब से इनको pick कर सकते हैं और आपको इस वाल मैच में खेलते भी दिखाई देने वाले हैं बाकि अगर आप यहां से किसे और को pick करना चाते हैं तो आप यहां से एहमाद को pick मत कीजिए कादरे मद इस वाल मैच को नहीं खेलने वाले हैं आप यहां से बहुत केसा जा सकते हैं उमान के टीम के दरब से और नीचे स्प्रेंट से आप ग्राइन लीग के लिए यहां सिद्धिक को भी ट्राइ कर सकते जो काफिछे बॉला रहें अगर खेलते तो आपके ग्राइन लीग के लिए मश्पिक रहने चाहिए अगर आप हम फानल टीम देखोगे तो हमारा फानल टीम जिसमें जे सब्वीर है शूरी है असकाफ एहमाद है इल्याश है मुश्तफा है मक्षूद है काली मैं कवर अली है बिलाल खान है जहूर खान है और एमाद रजा है यह मारा फानल टीम रहने वाला आज की समयच के अगर आपको जो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा सेर्फ कीजिएगा और हमें कमेंट एक जुरूब रताइएगा कि आपको जो कैसा लगा और चेनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बेज़ों में दभूल लिएगा चले फेंस आज कर इतना ही मि ते है नेस्ट दुम के साथ में